आज से 12 से 14 साल के बच्चों का वैक्सिनेशन शुरू हो चुका है सरकारी केंदर पर बच्चों का मुफ्त में वैक्सिनेशन हो रहा है प्रदेश में 50-50 लाग बच्चों का वैक्सिनेशन होगा हमारे से योगी ने वेक्सिनेशन के सेंटर पर जाकर बच्चों से बाच्चीत की क्या कुछ कहाया है यह आपको दिखा दे से लेके आई हैं और में प्रदान मंत्री जी और योगी जी ने जो है काफी अच्छी है इसमें बच्चे जो दो साल से स्कूल नहीं गए हैं लेकिन आप जब वेक्सिनेटेट हो जाएंगे काफी पेरेंट्स का जो एक था की वैक्शिनेशन ना होने के वीज़ नहीं बेजात जैसे तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ा था तो कईना के पैरेंट्स को रहात मिलेगी बहुत रहात मिलेगी क्योंकि वो चाहते ही थे कि कुछ ऐसी चीज आ जाए जिससे बच्चे हमारे जो पूरी पढ़ाई जिसे पीछे हो चुकी है और बाहर नहीं निकल पारें काफी लोग घर के अंदर थे वो सब खतम हो जाएगा और हम बनाहां जैसे पहले जी रहते हैं वैसे दुबारा जिद्दी के जिए मैडम यहां पर एक बिक्या है मुझसे बात कहते हैं क्या नाम है आपका और एक्सिलेशन लगाने से किस तरह से आपको प्रूर्ण के बाद मुझ से मतलब और सब जाने आने भी लगे हैं तो वात अच्छे तरह के से उनकी पढ़ाई भी चलिए लेक्सिनेशन के यहां पर और बिट्या क्या नाम है पिट्या आपको चुकला कैसा लग रहा है वैक्सिनेशन लग गया है को बहुत लोग सर बहुत अच्छा लग रहा है यह बाकी लोग जिस्ता से डड़े हुए तो यह सर ड़न निकल गया बहुत असान है बिल्कुल कहीं न कहीं देख सकते हैं कि यहां पर वो बच्चिया है जो 12 से 15 साल के हैं जिनको वैक्षिनेटर किया गया है और आपको बताते कि कहीं न कई बच्चों का कहना है कि रिलाक्स फ पंकज मंडल इंडिया न्यूज लख लो फलाल इस बुलिचिन में बस इतना है दीजिए मुझे इजास्त और आप देखते हैं इंडिया न्यूज